Indian News Analysis के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है और आज के अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारतीय वायुसेना के Mi 17 medium lift helicopters के बारे में। हम जानेंगे कि कैसे भारतीय वायुसेना अपने पुराने Mi 17 medium lift helicopters को एक बड़े मेजर upgrade प्रोग्राम से गुजारने वाली है। आपको हम बताएंगे कि यहाँ पर कैसे कौन-कौन से upgrade किए जाएंगे और आखिरकार भारतीय वायुसेना कितनी संख्या में इन Helicopters को upgrade कर रही है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। दोस्तों, भारतीय वायुसेना का जो इनिशियल प्लान है वो ये है कि इन पुराने हेलीकॉप्टर को advance avionics, electronic warfare suit और भी दूसरे जो अत्याधुनिक साजो सामान हैं उनसे इक्विप किया जाए। शुरुआती दौर में तकरीबन छियासी Helicopters को मॉडिफाई किया जाएगा, जिनमें चौवन Mi-17 और बत्तीस Mi-17 1V helicopter शामिल होंगे। इन पूरे अपग्रेडेशन प्रोग्राम्स को क्रमशः Chandigarh और Guwahati में आयोजित किया जाएगा। बताया यह भी जा रहा है कि Yehalanka एयरफोर्स बेस में भी इनका अपग्रेडेशन प्रोग्राम शुरू किया जा सकता है। upgrade करने का सीधा मकसद ये है कि ये जो पुराने Helicopters हैं इनको आज के state of the art advance electronic warfare और surveillance equipment से इक्विप किया जाए। ये जो अपग्रेडेशन प्रोग्राम है ये एक बड़े पैमाने पर चलाए जाएंगे और जो modification वर्क है उसको लेकर के अभी तक जो जानकारी आई है उस हिसाब से तकरीबन चौदह सिस्टम्स को Mi-17 और Mi-17 1V में इंस्टॉल किया जाएगा। गौर करने वाली बात है, इसके अतिरिक्त इकतालीस mechanical और 67 electrical installation Mi-17 में किए जाएंगे और छियालीस mechanical और तिहत्तर electrical installation Mi-17 1V helicopters में किए जाएंगे। पहले से ही भारतीय वायुसेना ने नौ जुलाई को इसको लेकर के जो request for proposal है वो इशू किया है। बताया यह भी जा रहा है कि भारतीय वायुसेना इस समय तकरीबन दो सौ बीस की संख्या में Mi-17 series के जो Helicopters हैं उनको ऑपरेट करती हैं और ये हेलीकॉप्टर भारतीय वायुसेना की backbone भी कहे जाते हैं, क्योंकि कोई भी अगर प्राकृतिक आपदा आती है या फिर ट्रांसपोर्ट के लिए जो ज़रूरी चीज़ें हमको सप्लाई करनी होती हैं तो वहाँ पर इन्हीं हेलीकॉप्टर पर भारतीय वायुसेना सबसे ज़्यादा भरोसा करती है। आपने देखा होगा कि अभी जितने भी हाई एल्टीट्यूड एरियाज़ में ऑपरेशन होते हैं, सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन होते हैं, डिज़ास्टर मैनेजमेंट के काम होते हैं, उनमें अधिकतर भारतीय वायुसेना जिन Helicopters पर भरोसा करती है वो Mi-17 है। वो बात दूसरी है कि अभी हाल ही में भारतीय वायुसेना ने अपने जो एडवांस लाइट Helicopters हैं उनका इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है, लेकिन अभी भी जब बात medium lift Helicopters की होती है तो Mi-17 का कोई भी रिप्लेसमेंट भारतीय वायुसेना के पास मौजूदा समय में नहीं दिखाई पड़ता। हालांकि उन्नीस सौ इक्यानवे में ये सर्विस में आना शुरू हुए थे और इन्होंने धीरे-धीरे Mi-8 Helicopters को रिप्लेस किया था।
Mi-17 खरीदने के बाद भारतीय वायुसेना ने फिर क्रमशः 40 की संख्या में इनके और पावरफुल वेरिएंट यानी Mi-17 1V जो वेरिएंट है, इनको खरीदना शुरू किया और वर्ष 2012 में भारतीय वायुसेना ने अपने अपने फ्लीट में जो Mi-17 के सबसे एडवांस वेरिएंट कहे जाते हैं, जिनको हम Mi-17 V5 कहते हैं, उनको शामिल करना शुरू किया। गौर करने वाली बात यह है कि अभी तकरीबन 100 से ज़्यादा जो Mi seventeen V five helicopter हैं, वो भारतीय वायुसेना की सर्विस में आज भी काम कर रहे हैं। अब आइए मॉडिफिकेशन की बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से मेजर मॉडिफिकेशंस आपको Mi-17 में देखने को मिलेंगे। तो जहां तक रिपोर्ट दावा करती है कि Mi-17 में मौजूदा समय में जो पुराने avionics हैं, इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स हैं, नेविगेशन सिस्टम है, इनको रिप्लेस किया जाएगा और इनको जिससे रिप्लेस किया जाएगा वो होंगे हमारे आधुनिक avionics, electronic system, navigation aids. और इनको सबसे खास बात है जो मिलने वाली है वो है एक स्मार्ट मल्टी फंक्शन डिस्प्ले और weather radar, traffic collision and avoidance system और एयर डेटा सिस्टम और भी कई मेजर अपग्रेड्स हैं जो इनको दिए जाएंगे। यानी कि पूरी तरीके से Mi-17 का जो कायाकल्प है वो करने की तैयारी भारतीय वायुसेना के द्वारा शुरू कर दी गई है। बात करें अगर Mi-17 के electronic warfare सूट के upgrade की, तो उसमें आपको radar warning receiver, missile approach warning system, flare, chaff dispensing system और आइडेंटिफाई फ्रेंड और फो सिस्टम का इस्तेमाल होता दिखाई पड़ेगा। और यहाँ पर इसके अलावा जो इनके जीपीएस हैं, इनको जीपीएस ग्लोनास से रिप्लेस किया जाएगा। और बताया ये भी जा रहा है कि इसके अलावा दूसरे जो टैक्टिकल एयर नेविगेशन सिस्टम है और दूसरे जो इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम है, omni direction radio navigation aid हैं, वो भी इनको प्रदान करी जाएंगी। बताया ये जा रहा है कि ये जो modification प्रोजेक्ट है ये तकरीबन चार वर्षों के समय अंतराल में कंप्लीट किया जाएगा। यानी कि तकरीबन अगर हम देखा जाए देखें तो 24 हेलीकॉप्टर पर ईयर के हिसाब से upgrade किए जाएंगे। और भारतीय वायुसेना इस चीज़ को लेकर के काफ़ी ज़्यादा संतुष्ट है कि इन अपग्रेड्स के बाद ये जो Mi-17 helicopter हैं वो भारतीय वायुसेना की ज़रूरतों को काफ़ी अच्छे से पूरा करने में सक्षम होंगे। आपको हम बताना चाहेंगे कि भारतीय वायुसेना इस समय इन्हीं हेलीकॉप्टर को medium lift helicopter के तौर पर इस्तेमाल करती है, लेकिन अच्छी बात यह है कि सिर्फ 2028 तक भारतीय वायुसेना को इन हेलीकॉप्टर्स इन हेलीकॉप्टर्स पर आश्रित रहना होगा, क्योंकि ऑलरेडी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने अपने medium lift helicopter पर काम शुरू कर दिया है, जिसको हम IMRH के नाम से जानते हैं, यानी Indian multi role helicopter. Reports ये दावा करती हैं कि जो हमारा IMRH होगा वो Mi-17 की तरह ही एक medium lift helicopter होगा, जिसका इस्तेमाल बड़ी संख्या में भारतीय वायुसेना के द्वारा किया जाएगा। अगर हम वायुसेना प्रमुख air chief marshal V R Chaudhari sir के इंटरव्यू की बात माने तो इस समय भारतीय वायुसेना का जो मुख्य लक्ष्य है वो अधिक से अधिक स्वदेशी रक्षा उपकरणों को अपनी फ्लीट में शामिल करना है, जैसे कि बड़ी संख्या में एडवांस लाइट Helicopters का प्रोक्योरमेंट और लाइट यूटिलिटी Helicopters का प्रोक्योरमेंट और कॉम्बैट के लिए जो लाइट कॉम्बैट Helicopters हैं जिनकी संख्या तकरीबन डेढ़ सौ के आसपास बताई जा रही है, इनको क्रमशः भारतीय थल सेना और भारतीय वायुसेना के द्वारा खरीदा जाएगा। Mi-17 helicopter ने न सिर्फ हमारी सेना के लिए ट्रांसपोर्ट का काम किया, बल्कि कई ऐसी विषम परिस्थितियां भी आईं जहां पर इन्होंने देश की रक्षा के लिए अटैक भी किए हैं। जी हाँ, कारगिल युद्ध में इन्होंने एक अटैक हेलीकॉप्टर का रोल भी अदा किया, क्योंकि उस समय भारतीय वायुसेना के पास कोई डेडिकेटेड कॉम्बैट हेलीकॉप्टर नहीं था। और अभी हमने आपको कुछ ही दिन पहले अपडेट्स में बताया था कि कैसे भारतीय वायुसेना इनको लाइट अटैक रोल में इस्तेमाल करने वाली है, यानी कि इन Helicopters को अनगाइडेड रॉकेट्स, गन पॉड्स और एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल से इक्विप किया जाएगा और लाइट अटैक के लिए इनका इस्तेमाल किया जाएगा। हालांकि लाइट अटैक के लिए पहले से हमारे पास कॉम्बैट Helicopters हैं, लेकिन फिर भी भारतीय वायुसेना इनमें से कुछ Helicopters को लाइट अटैक रोल में इस्तेमाल करेगी। इसको लेकर के डिफेंस एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि जब ये हेलीकॉप्टर ट्रूप को आ, कह सकते हैं ट्रांसपोर्ट कर रहे होंगे तो छुटपुट अगर इनको ज़रूरत पड़ती है ऑपरेशंस की तो वहाँ पर उन हथियारों का इस्तेमाल ये आसानी से कर सकेंगे। और इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए भारतीय वायुसेना इन Helicopters को एक मेजर upgrade से गुजार रही है। तो कुल मिलाकर के अगर हम ये कहें तो भारतीय वायुसेना ये चाहती है कि जब तक हमारे I M R H बन के तैयार नहीं हो जाते तब तक इन Helicopters का इस्तेमाल किया जाए और इन हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल करके अपनी ज़रूरतों को हम पूरा करें। हालांकि हैवी लिफ्ट हेलीकॉप्टर की बात करें तो उसके लिए हमारे पास ऑलरेडी चिनूक हैं और आने वाले समय में आपको तकरीबन एक दर्जन चिनूक के ऑर्डर्स और देखने को मिल सकते हैं, जिसका दावा बोइंग कर रही है। और ऐसा भारतीय वायुसेना ने भी इच्छा जताई है कि एडिशनल चिनूक और अपाचे Helicopters के जो ऑर्डर हैं वो भारतीय वायुसेना के द्वारा प्लेस किए जा सकते हैं। तो फिलहाल के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।